नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका अपने यूटूब चैनल गाओं की रिसोई में आलमा आपके सामने हाजरू एक नई रेश्पी के साथ और वो है छोले और पूरी आपने छोले और पूरी तो बहुत बार भंडारे में विखाए होगे लेकिन घर पर जब आप बनाते हैं अगर आपको फूली पूरी और छोले वैसे ही चाहिए भंडारे में बनते हैं तो एक बार आप इस रेश्पी को जरूर देखें कि पूरी और ठोले बनांजे के लिए पाला नो ने एक को तोरी चने दिया इनको हम 5-6 गंटे के लिए बिगोग कर रख देते है देखिए हैं..? देखिए- मैने इनं चनवों को एक टषिवाममा डाल दीये है चनि मैने पधियों में डाल दिय अब हमने इसके अंदर पानी डाल देते हैं जे दो हमे ती स्पूल नमग डाल देते हैं नमग आप्तेस्स के उसार कमे ज्यादा भी का ढूल शकते हैं देखिए पानी में इसके इंदर डाल दिया है पानी हमें एक्स्ट्रा डालेंगे ताकि अच्छे से हमारे चने भीग जाएं अब हमें इनको डखकर रख देंगे 5-6 गंटे के लिए ताकि अच्छे से हमारे चने उबल जाएं देखिए हमारे चने एक दम भीग कर त्यार हो गया है अब हम यह पानी निकाल देते हैं और चने निकाल कर एक कुकर में डाल देते हैं देखिए हमने इनका पानी ये निकाल दिया है देखिए हमने चने कुकर में डाल दिया है अब हम इसके अंदर ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे इसके अंदर डालेंगे देखिए हमने इनके अंदर पानी डाल दिया है अब हम दो से तीन चिटी उबालने के लिए चने लगाएंगे वकर का धक बंद कर देखिए है और गैस को चलू कर देखिए है है अब हम दिया हमत्ते सुरत के अधर ग्रेवी के लिए चने बॉलकर एकदम त्यार हो गए है देखिए फूपर से हमने छोले अलगन कार लिया है देखिए हमने पतीला लिया उसमें हम दो टीश्पून तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गरम करेंगे ग्रेवी के लिए मैंने पहले ही टमाटरों के आज की कटिंग कर लिया है उसके बाद मैंने मसाले लिया है दो टीश्पून मैंने लाल मिट्स लिया है उसके बाद मैंने लस्ण और अदरुक का पेश्ट लिया है जो मैंने पहले से बना के रख लिया है तेंटेक तपिसपून वेनी दैनए पाउडर लियें आदा टीस्पून see अल्दी फाउडर लिये वो नमख हम टेस्ट करने चाल सकते है जीरा लजिए है देखिए हमार तेलग्रम होगे रहने जीरा इसके बाउड के लिग कहा है अब क्याग टाले लिए प्याज को फ्राइब करें अच्छी से हमारा प्याज ब्राउन हो गया है अच्छी मिक्स कर लिए तोड़ा साफ पाले एड़ किया है आदा कप अच्छी मिक्स कर लेते हैं अच्छी मिक्स करें हैं तीन से चार मिल्ट के लिए उसाले पिलाई करें हैं तो देखिए हमारे मसाले अच्छी से पक गया है अधिये अब हम इसके अंदर पाने डाल देते हैं वही पानी अब लें के लिए मारी सबजी में उबाल आ गया अच्छे से अब हम 2-3 उबाल इसके अंदर लगा लिए घण कर त्यार हो गई है अब हम पूरी के लिए आठा लगा लेते हैं के लिए हमने एक कटोरी आटन लिया है गेंग काटा और एक टीस्पून हमने अजवायन लिया है और एक गिलास हमने लस्ची लिया है क्योंकि आटा हम लस्ची में गुंदने वाले हैं और टेस्ट के अंसार हम नमक डालेंगे एक टीस्पून तेल लिया है रिफाइंड मोरन के लिए अब हम इसे आटे में डाल देते हैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे एक पहले हमें आटे के अंदर इस तेल को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक दम अच्छे से हमने आटे के अंदर जो मोरन डाला था हमने मिक्स कर लिया है अब हम आटे के अंदर थोड़ा थोड़ा करके लस्ची को डालेंगे और आटे को अच्छी तरह समूत और विल्कुल में हम गुंद लेंगे दसे जैसे flowing के लिए आटा गुंद लिए पूरियों कre के लिए भी हम आटा यसे ही लगाएंगे थोड़ा थोड़ा करके लशी हम आटे के अंदर एड़ कर लिए और एकदम नरम आता हम पूरियों के लिए बनाने वाले एं देखिए मैंने लस्ची के साथ यह आटा गुंद लिया है आप पानी के साथ भी से गुंद सकते हैं देखिए एक दम बिल्कुल सोफ्ट और मुलावं अब हम गुंदे लगाते हैं थोड़ा साथ तेल आथ पे लगा लेते हैं ताकि आटा चितके ना और अच्छे से गुंद लेते हैं मैंने पूरा आटा लस्ची के साथ गुंद लिया है आप चाहे तो दई भी आड़ कर सकते हैं सोफ्ट आटा लगा करके हमने त्यार कर लिया है अब हमें एक कडाई लेंगे और उसमें तेल गरम करेंगे हमने एक कडाई लिया है अब हम उसके अंदर रिफाइन डाल लेते हैं पूरी तलने के लिए तेल को अच्छे से अब हम गरम करेंगे आप चाय तो रिफाइंड किछ गैशाट्व का तेल भी ले सकते हैं पूरी तलने के लिए जग तक हमार तेल गरम उतले हैं तब तक हम आटे की लोई बनाकर पूरिया बेल लेटते हैं देखिए हमने लोई बना लिया बिल्कल छोटी सी नौरमल रोटी से हम छोटी लोई बनाएंगे अब हम हलका सा तेल हाथों पर लगाएंगे और उसके बाद इसे बेर लेते हैं एक ड़ टोटी की तरह बिल्कुल गोल तब तक हमारा तेल गरम हो जाएगा बिल्कुल गोल पूरी उने रोटी की तरह बेर लिया है देखिए हमारा तेल एक तम गरम हो बहा है अब हम पूरी स्केंडर डाल देते हैं कि आगा तो देखिए एक साइड से अनक प्रत तक प्लाट जायें जट तक हमारा पूरी बिल्कुल ब्रावन रंग किना हो जाए हलका सामिस के दमाव डालेंगे ताके मारी पूरी फूल जाए और देखिए कैसे मारी पूरी एक तम फुली फुली बनी है हम दूसरी साइड स पूरी फूर जाए और हमारी पूरी बनकर त्यार हो गया हम इसे निकाल देखिए हमारी पूरी बन गई है इसको अमने निकाल लिया है देखिए हमारी पूरी पूरी पूल गई है अच्छे से हमें दूसरी से इसे पल्ट भी आए अमका साइसे तबाएंगे तागे अच्छे से पूल गई है आज को थोड़ा दीमा करेंगे देखिए हमने पूरी को दूसरी साइड से पल्ट दिया है अब हम इसे निकाल लेते हैं हमारी पूरी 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 एकदम बनकर त्यार हो गई है देखिए हमारी पूरी एकदम फूली फूली बनी है हमने पूरी बना लिए देखिए हमारी पूरी और छुले बनकर एकदम ट्यार हो गई है बिल्कुल फूली फूली पूरी अबने बनाई है अगर आपकी पूरी फूलती नहीं है तो एक बार इस रेसिपी को जुरूर देखिए देखिए बहुती टेस्टी और लाजवाब हमारी पूरी और छुले बनकर त्यार है एकदम टेस्टी झाल